आप सभी का बिहारा 247 पर जी हाँ आपके अपने रागविन्स आ आ चुके तो सभी प्यारे दोस्तों का बहुत-बहुत श्वागत और बहुत-बहुत अभिनंदन है एक बार जैसा कि मैं देख पर आँ जोती जी हैं बिल्कुल बिहारी आर्मी है नितीज भीया है सभी को नम आप सभी प्यारे दोस्तों का सलोनी है नीरज भीया है हमारे बहुत-बहुत श्वागत है सभी बच्चों का प्रवीन जी है क्या बात है सभी दोस्तों का बहुत-बहुत श्वागत है नमस्कार भीया नमस्कार रोशन भी है हमारे बहुत-बहुत श्वागत है शौर जी है अमरितार राओ जी भी है, सभी को नमशकार है, स्वागत है, अभिननदन है, जेहिन भीया अजीद, बहुत-बहुत श्वागत है, आप सभी पहरे दोस्तों का बिहाराड़ा 24-7 पर स्वागत अभिननदन आभार, जल्दी-जल्दी से आजाओ सभी लोग, एक बार लिंक को शेयर करतो, रादे रादे सुरुची कुमारी, बहुत-बहुत श्वागत है, आपका प्रीती सिंग, बहुत-बहुत श्वागत है, आरंग जेब खाँ, बहुत-बहुत श्वागत है, अरे बहुत-बहुत श्वागत है, बहुत-बहुत श्वागत है, बहुत-बहुत बहुत बहुत नमस्कार है चलते हैं जरा मोटिवेशन पर चलते हैं ठीक है नमस्ते प्रवन बहुत बहुत श्वागत है बहुत अभि रंडन नीरज भाहिया बहुत तुम करते हैं मत अपने सपनों को सपनों के लिए जमीन भी जरूरी है सब कुछ मिल जाए तो जीने का क्या मजा जीने के लिए एक कमी भी जरूरी है इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा और जरूर याद रखिएगा सभी प्यारे दोस्त आज का पहला प्रस्टन आप सभी के स्क्रीन पर है देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आएगा अंग्रेजों ने फूट डालो और शाशन करो की नीती कब अपनाई थी नितीज भाईया नमसकार बेबी जी सभी को नमसकार है बहुत बहुत श्वागत है जल्दी से आओ राज जल्दी से बताएए 1877, 1833, 1858 और 1799 मतलब कहने का 1799 जल्दी से बोलो तो अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती को कब अपनाया था आप सभी को बताना है सभी को नमसकार है, नमसकार, सभी पैरे दोस्तों को नमसकार है, जल्दी से बताओ तो क्या होगा करेक्ट और राइट अंसर हो जाएगा, 1858, 1858 में अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपनाई थी इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी प्यारे बच्चे ध्यान भी रखिएगा, 1858, याद करो वो समय जो 1857 की करांदी का था, उसी के बाद कहीं न कहीं, यह यह लेकर के आए थे हाला कि अंग्रेजों की स्टार्टिंग से ही यह रणनीती रही कि फूट डालो और भारतियों पर राज करो, इस बात को याद रखिएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा गरीबों की गाए के नाम से किसे जाना जाता है, गरीबों की गाए के नाम से किसे जाना जाता है, अनीशा कुमारी बहुत बहुत नमस्कार भाईया, उत्तम जी, बहुत बहुत श्वागत है, जल्दी से आजाओ, कह रहा है, गरीबों की गाए किसे कहते हैं, बकरी को, भैस कहते हैं इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी प्यारे बच्चे याद भी रखिएगा और ध्यान भी रखिएगा क्या बात है बहुत जबर जस्त बिलकुल बहुत बहुत बहतरी शाबाश बस अभी अभी स्टार्ट हुआ है याद रखिएगा और ध्यान देने के लिए जानी जाती है मतलब इन में से वो कौन सी बकरी की प्रजाती है कौन सी बकरी की किस्म है जो दूद देने के लिए सबसे जादा जानी जाती है जमुनापारी बरबरी महशाना या कसमीरी तो जल्दी से बताईएगा एक बार क्या होगा करेक्ट और राइट अंस हो जाएगा वो हो जाएगा बरबरी बकरी जो होती है ये सबसे ज़्यादा दूगद देती है या दूद देती है इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी प्यारे बच्चे ध्यान भी रखिएगा हाला कि जमनापारी बकरी भी होती है इस बात को ध्यान रखेंगे औ और जो second battle था पानीपत का, आप सभी को अगर याद हो तो 1556 में हुआ था, याद रखिएगा, किसके बीच हुआ था, बैरम खां और हेमू के बीच, अकबर और मिरजा हकीम के बीच, अकबर और बैरम खां के बीच, अकबर और महारणा परताब के बीच, तो यहाँ याद रख ही मातर, 14 वर्ष का बालग था, तो इसकी और से लड़ा कौन था, तो याद रखिएगा, बैरम खाएं लड़ाई लड़ी थी, और बैरम खां जो है, बैरम खां जो है, वो क्या था, बैरम खां जो है, वो सनरक्षक था, क्या था भई, सनरक्षक था, इस बात को ध्यान रख है किसका संदफ्च parent था अकबर का तो यह उप्शन में देखा बैरंabytes दिया यहां है मूँ दिया है और कहीं हैंत रही नहीं तो करेक्ट और राइट अंसर क्या हो जाएगा बैरंब्च और हे का अंसर आया है सभी ने लगभग लगभग ए अंसर दिया है अगला कह रहा है जलिया वाला बाग के नर संगहार के समय भारत का वाइसराय कौन था यह सवाल करके दिखाओ जरा यह सवाल करके रे बच्चे नए हैं ठीक है वो सभी बिहार अड़ा 24-7 को क्या करेंगे सब्सक्राइब करेंगे बैल आइकन को प्रेस करेंगे अगर मजा आ रहा है डेली इस तरीके की क्लास के लिए बिल्कुल जुड़ना ना भूलिएगा किसके साथ में राग विल सर के साथ में तो देख हुआ था पंजराब के अमरिस्सर में हुआ था इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को सभी लोग याद रखिएगा अब अगर मैं बात करूं को उस टाइम पर साशनकाल किसका था तो लौड चैम्सफोड का साशनकाल चल रहा था याद रखेंगे और सभी लोग ध्य जो महत्مा गांधी जी ने शुरू किया था, कुसे शुरू किया था, एक अगस्त उन्निस सो बीस को शुरू किया था, और इसी सेम दिन, जो मृत्यु किसकी विटी, तो याद रखिएगा, उम्रत्य हुई थी बाल गंगा धर तिलक की किसकी हुई थी बाल गंगा धर तिलक की म्रत्य हुई थी याद रखना और सभी प्यारे बच्चे ध्यान रखना एक बार इमानदारी से सभी लोग Session को लाईक और शेयर करें लाईक की संख्या देखिए आप कि तरह दिल तूट जाता है मेरा कई बार एक बार session को share करिए और सभी लोग like करिए जमर्जस तरीके से याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा Lord करजन, यह वही करजन है जो बंगाल के विभाजन के लिए famous है बंगाल का विभाजन किया था Lord करजन ने इस बात को ध्यान रखिएगा ठीक है Lord रिपन यह वही Lord रिपन है जिसके समय में यही वो Lord रिपन है जिसके समय में क्या हुआ था याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा Lord रिपन यह वही है बेटा जी जिसके समय में भारत में पहली बार या पहली दसकी जनगरना हुई थी इस बात को याद रखिएगा और इस बात को ध्यान भी रखिएगा बोलो या सोर्मो फड़ावट बताओ कब हुई थी 1881 में हुई थी 1881 में हुई थी लॉड रिपन को इस्थानी सोशाशन का इस्थानी श्वशाशन का जनक कहा जाता है श्वशाशन का जनक कहा जाता है इस बात को याद रखना और इस बात को सभी प्यारे बच्चे ध्यान भी रखियेगा Lord Canning ये बंगाल ये जो है ये वेक्ती जो है ये Governor General of Governor General of India है जो की Last Governor General है Last Governor General of India है और First Vice-Roy of India है भारत का पहला Vice-Roy of India है वो कौन है वो आप सभी को पता है वो कौन है बिटा जी Lord Canning है तो Correct और Right अंसर सभी को पता चल चुका है सरवाधिक दूध देने वाली बकरी कौन है जल्दी से बताओ सरवाधिक दूध देने वाली बकरी कौन होती है आपको बताना है जल्दी से बताओ थार पारकर होती है तो गाईकी हो गई मेरीनो होती है ये तो उन देने वाली बकरी है जो आस्टेलिया में पाई जाती है जमना पारी हो गई या पस्मीना हो गई पस्मीना बकरी कहां पाई जाती है आपको पता है जल्दी से बोलो बेटा जी ये बिहार अड़ा 247 के टेलिग्राम को आप लोग जोईन करेंगे तब मिल पाएगा ठीक है शौर है देखो याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा ये आपकी जमना पारी बकरी जो है ये सरवाधिक दूद देने वाली बकरी होती है याद रखिएगा पस्मीना पस्मीना जो बकरी होती है ये पता है पस्मीना बकरी की जो बाल होते है उसके बालों को काट करके बनाई जाती है पस्मीना उन सुन लो पस्मीना उन बनती है और पस्मीना उन से क्या बनता है पस्मीना सौल बनती है और जान लो एक बात जरा सौल बनती है कहोगे क्यों क्या सुनाना वाले है सर पस्मीना बकरी जो लिशेल के правда अपने आपको बैतर महसूस करती है और एक सौल की कीमत पसमीना एक सौल की कीमत लगबख 8 correlation रुपए होती हैν एक सौल की कीमत 1 1000 रुपए होती है और इसको बनाने में लगबख 200 चंवं से 300 गंटे का समय लगता है तो अप समस अकlen पसमीना बहुत अपने आप में फेमस सॉल है जो बहुत जगह फेमस है कि कस्मीर की होती है याद रखिएगा ठीक है हाई हलो स्वागत है नीलेज भाहिया बहुत बहुत श्वागत है आजओ निम्न में से सबसे अधिक सबसे अधिक आश्वत दूद देने वाली भैस की नसल कौन सी है भैस की नसल कौन सी है जो सबसे ज़्यादा दूद देती हो बेटा जी चार बजे क्लास स्टार्ट हो जाता है अजे भीया चार बजे क्लास स्टार्ट हो जाता है बोलो एस और नो फ भाइस होत की नसल कौन सी है ये आपको बताना है फड़ा फट बताईए ज़रा जबर जस तरीके से शेशन को शेयर और लाइक कर दिए जितने प्यारे दोस्त हैं एक बार सभी प्यारे बच्चे शेशन को शेयर और लाइक कर देंगे तो करेक्ट और राइट अंसर हो जाएगा जाफरा वादी भाइस जो होती है ये सबसे ज़्यादा दूद देने वाली भाइस है सबसे ज़्याद मिलग की productivity इसमें होती है, इस बात को याद रखियेगा, और सभी लोग ध्यान भी रखियेगा, कौन्सी भयास है बीटा जी? और ये मोहम्मद गोरी जो है ओ कहा का याद रखे न है तुरकी का नाम क्या हो गया इंया बताएं तुर्किये क्या नाम हो चुका है तुर्किये याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा तो सभी प्यारे बच्चे बताएंगे मुहम्मद गोरी यह वही गोरी है भहिया कौन से गोरी है सर जिसके चार युद बहुत ही फेमस है सबसे पहला कौन सा है गुजरात का युद गु इसे करके उठा लिया था इसे करके कालर पकड़ा इसे उठा लिया बहुत मारा था इसको नाइका देवी ने गुजरात का युद इसमें यह हार गया था नाइका देवी जीत गई थी मूल राज दुती जीत गए थे दूसरा जो युद है वो प्रथम प्रथम किसका तराइन क युद्ध दूसरा तराइन तराइन का युद्ध ये दूसरा युद्ध था ये ग्यारा सो बानवे में हुआ था ठीक है अब जब दूसरा युद्ध हुआ ये वाला जो दूसरा युद्ध है ये गोरी और प्रत्वीरा चोहान के बीच हुआ लेकिन इसमें प्रत्वीरा चो इसमें गोरी ने जैचंदर को हरा दिया था याद रखिएगा तो करेक्ट और राइट अंसर क्या हो गया अफगानिस्तान क्या हो गया अफगानिस्तान से आया था कौन बोलो जल्दी से गोरी कौन सा गोरी मुहम्मद गोरी बोलो हाया ना कहरा है कौन विक्ति अनसूचित जा तीका है या नहीं है राष्टपती उपराष्टपती राजपाल या प्रधान मंतरी फटाफट बताईएगा जल्दी से बताओ जल्दी से बोलो हाँ देखो धोक अब इतनी पूरी कहानी तो नहीं सुनाई जाएगे ना विटा कि धोका हुआ था नहीं हुआ ता अलग बुद ने है 85 और जब मैं क्लास में आया था तो 30 लाइक थे मतलब अभी भी डेढ़ सो लोगों ने लाइक नहीं किया है इमानदारी से एक बार जबर जस तरीके से लाइक और शेयर ठोका जाए शेशन जबर जस तरीके से देखे कोई भी वेक्ति अनुसूची जाती का या जन जा और उप राष्टपती अपना त्याग पतर किसे देते हैं तो याद रखिएगा राष्टपती को खोगे अच्छा ये एक दूसरे के 20 वर्षा होते हैं राजपाल अपना त्याग पतर किसे देता है राष्टपती को किसी भी राज का जो राजपाल होगा वो अपना परसीमन आयोग का अध्धक्ष कौन होता है यह सवाल बता दो भाईया दो लॉली पॉप मिलेंगे यह सवाल बता दिया तो आपको दो लॉली पॉप मिलेंगे ध्यान रखिएगा और याद रखिएगा जल्दी से बताओ ग्रह मंतरी मुख्य चुनावायूक्त प्रधान मंतर या चुनावायुक्त बताईए परसीमन आयोग का अध्धक्ष कौन होता है आपको बताना है डिलीमिटेशन कमीशन बोलते हैं इसको अगर मैं डिलीमिटेशन कमीशन की बात करूं तो इसका जो चेयर परसन होता है इसका जो चेयर परसन होता है या चेयर मैं होता है मैं अगर उसकी बात करूं तो इसका चेर्मेन कौन होता है याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा भारत का जो मुख्य मुख्य चुनाव आयुक्त होता है मुख्य चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त जो होता है वही होता है इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी प्यारे बच्चे ध्यान भी रखिएगा बोलो मुद्दा के लिए जल्दी से बोल दो बहुत बहतरीन बहुत शानदार अब देखो सभी प्यारे बच्चे जानते हैं मुख चुनाव आयुक तो ही होता है जैसे मैं आपको पता दू जिसे भारत में अभी जो वर्तमान में जो भी सीटे हैं चाहे हो राजसभा की मैं बात करूँ चाहे मैं लोकसभा की बात करूँ चाहे मैं विधान सभा की बात करूँ विधान परिशत की बात करूँ इन सभी में जो भी सीटे वर्तमान में हैं उन सीटों का नरधारण 1971 की जनगर्णा के आधार पर हुआ है बताईए अब आप समझ सकते हैं 1971 की जनगर्णा के आधार पर अब कहा गया है कि 2026 में जब 2021 की जनगर्णा हो जाएगी तब 2026 तक इन सब जगों पर इन सब जगों पर जो सीटे हैं वो एक जैसी रहेंगी कोई परिवर्तन नहीं है लेकिन 2026 में एक नया परसीमन आयोग बनेगा मतलब कहने का दे लिमीटेशन कमीशन बनेगा 2026 में और यह निर्धारन करेगा कि किस वर्ष की जनगर्णा के आधार पर हमें सीटें रखनी हैं यह निर्धारन करेगा किस वर्ष की जनगर्णा के आधार पर हमें सीटें रखनी हैं तो इसका जो मुख्या होगा इसका जो प्रमुक होगा वो मुख चुनाव आयुक्त होता है, इस बात को याद रखना और इस बात को सभी लोग ध्यान रखना, आर्टिकल 324 से 329 में बताया गया है, अंडर सेक्शन 80 में क्या बताया गया है, कि जो मुख चुनाव आयुक्त होता है, वो परसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है, आगे बताना है बाबर था खिल जी था तुगलक था चंगेज खा था एक बार महबत के साथ में सेशन शेयर हो जाना चाहिए जबर जबर जस्त ट्रीके से शांदार जांदार एक दम जम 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 करते हुए आंसर आना चाहिए कि नहीं सभी पहरे बच्चे बताईए इमानदार अभी भी सौ लोग हैं लाइक नहीं किये हैं क्या यार दिल देखो मेरा दिल बाद टूट जाएगा फिर जल्दी से एक बाद लाइक और शेयर ठोको फटाफट जल्दी से सभी लोग लाइक और शेयर ठोको बिलकुल गरेटिट्यूट गर्ल बहुत-बहुत शवागत हैं नमस्कार बिटा जी नमस्कार याद रखिएगा खिल जी कौन और खिल जी में कौन था तो बखतियार खिल जी था याद रहेगा कि नाई यह वही बक्तियार खिलजी है जिसने नालंदा विश्यु विद्याले को नस्ट किया था नालंदा विश्यु विद्याले को क्या किया था बेटा जी नस्ट किया था याद रखियेगा और ध्यान रखियेगा जितने प्यारे बच्चे हैं नालंदा विश्व विद्याले को इसने क्या किया था बेटा जी नस्ट किया था बात आती है बाबर बाबर वही है जिसने मुगल वन्स की नीव रखी है अगर मैं तुगलक की बात करूँ तुगलक में आता है गयाशुद्दीन तुगलक वही है जिसने तुगलक वन्स की नी अबार अपने भाई को माटडाला था एक मचली डाला 1 करो मार दिया अपने हैं इतना सैतान आदमी था up सुमझ सकते हैं मंगोलिय और भादावानी कर्शी जो हती है बागानी नादी की घाटियों में करीवियाई चेत्रो करेबियन खेत्रों में कैलिफोर्निया में या मिसीसिपी कि घाटियों में फड़ा फड़ा बताएगा जबर तस्त तरीके से सभी लोग बहुत बटिया शाबाज जल्दी बताओ मेरे प्यारे भाई जल्दी से वोलो फड़ा फड़ा तरीके से बताओ बहुत बहतरीन बहुत शांदार जानदार जबर जस्त तो correct और right answer क्या होगा बागानी करशी जो ब्यापक है वो कैलिफोर्निया में होती है और कैलिफोर्निया कहा है बटा जी तो USA में है कैलिफोर्निया का USA मतलब अमेरिका में है इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी लोग धान रखिएगा Google का जो headquarter है वो कैलिफोर्निया में तो है Google का जो headquarter है वो कैलिफोर्निया में तो है दुनिया की विश्यु की सबसे बड़ लंबी नदी विश्यु की सबसे लंबी नदी सबसे लंबी नदी जो है वो कहां पर है बोलो मिश्र से सुरू हो रही है मिश्र काहिरा नील लदी है और नील लदी में ही नील लदी की घाटियां पाई जाती है इस बात को याद रखना और ध्यान रखना कह रहा है कुजबास कुजबास कोईला छेत्र कुजबास कोईलाचेतर निम्न लिखित में से किस राज्ज में इस्थित है आपको बताना है महबबत के साथ में एक बार बताया जाए रूस में कजाकिस्तान, पोलेंड और यूकरेंड आजकल तो दंगा भी चल रहा है यूकरेंड और रूस का फटाफट बताओ देखे क्या होगा राइट अंसर जल्दी से बताइए फटाफट बताइए हाँ इसके उपर अभी कारे चल रहा है इसके उपर अभी कारे चल रहा है इंदरजीत जी ठीक है इसके उपर अभी कारे चल रहा है अभी सीटों का निर्धारन नहीं हुआ है अभी आने माले समय के लिए बिडिसाइड होगा, ठीक है, चलो, आगे आ आजो बिटा जी तो याद रखिएगा और राइट अंसर हो जाएगा रूस, क्या हो जाएगा, रूस हो जाएगा इस बात को याद रखिएगा और सभी प्यारे बच्चों को ध्याण रखेंगे ठीक है आज मैं लेट हो गया कोई बात नहीं बेटा कोई बात नहीं विजए भाया ठीक है तो कहां इस थी था ये ये कोईला छेत रहे रूस में इस्थितर याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा ठीक आगे आजो कह रहा है मुगल काल में सरप्रथम किस सहर में अंग्रेजों ने अपने कार खाने इस्थापित किये थे जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में क्या होगा आंसर मुगल काल में मुगल काल में कह रहा है अंग्रेजों ने अपने सबसे पहले कार खाने कहां इस्थापित किये थे मदरास कलकत्ता मुंबई या सूरत और आप सभी को पता है कि जहागीर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज अंग्रेज था जिसका नाम क्या था कैप्टन हॉकिन्स बोलो यस और नो कैप्टन कैप्टन हॉकिन्स बोलो यस और नो फटाफट बताओ हॉकिन्स आया था कि नहीं आया था तो कैप्टन हॉकिन्स हाला कि जहांगीर के दरबार में कई लोग यूरोपी आये थे कैप्टन हॉकिन्स थे तो टॉमस रो थे और आपके बिलियम फिंच थे विलियम टेरी थे तो कई लोग आये थे लेकिन उनमें से सबसे पहले आने वाला वेक्टी कैप्टन हॉकिन्स था याद रखिएगा एक बार जबर्जस तरीके से महबबत के साथ में शचन को शेयर करिएगा अभी भी अभी भी पूरे 80 लोग हैं जिननों शचन को लाइक और शेयर नहीं किया है दबा करके शचन को लाइक और शेयर किया जाए और साथी साथ में जो भी नए बच्चे हैं एकदम नए बच्चे हैं वो डेली जुड़ते रहें बिहार अड़ा 24-7 को तो भीया क्या करना है यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कर लेना है बैल आइकन को प्रस कर लेना है जिससे कि आपको मेरी क्लास डेली मिलती रहेगी और जमर्जस तरीके से आप पढ़ते रहेंगे ठीक है याद रखेंगे और ध्यान रखेंगे अच्छा ये तीनों के तीनों क्या है ये तीन प्रसिडंसी हुआ करती थी याद रखिएगा और यही तीन आगे चल करके Presidency Bank के रूप में बन गए, Presidency Bank बना दिये गए थे, कौन कौन से थे, Presidency Bank of Calcutta, Presidency Bank of Bombay, Presidency Bank of Madras, यह तीन बैंक भी बना दिये गए थे, 1806 में Presidency Bank of Calcutta था, 1840 में Presidency Bank of Mumbai आया, और फिर 1843 में Presidency Bank of Madras आ गया था, आगे चल करके यही तीनों बैंक मर्ज हो गए थे, और बन गया था, क्या भाया, Imperial Bank of India, और कब मर्ज हुए थे, तो याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा, 1921 में मर्ज हुए थे, यह तीनों Presidency Bank कब मर्ज हुए थे, 1921 में मर्ज हुए थे, और बन गया था, Imperial Bank, कुछ कह रह है, देखो आज थोड़ा बड़ा Motivation है, थोड़ा बड़ा Motivation है, याद रखिएगा, और ध्यान रखिएगा, कह रहा है, परत्वी पर ऐसा कोई भी वल्क्ति नहीं, जिसको समस्या ना हो, और कोई ऐसी समस्या नहीं, जिसका कोई समाधान ना हो, मनजिले चाहे कितनी भी उची क्यों नहों उसका रास्ता हमेशा पैर के नीचे से ही गुजरता है बोलो यह सरनो फड़ावर बताओ तो याद रखना और सभी लोग ध्यान रखना एक तरीके से कि यहां पर इस्थती बड़ी ही बहतर हो जाती है आप लोगों की कह रहे हैं बहुत प्रत्वी से निकट हमारा यह क्या है सन सन के पास में सबसे पहला क्या है बुद्ध फिर क्या है सुक्र बोलो हायाना फिर क्या है प्रत्वी फिर क्या है मंगल मंगल के बाद क्या है ब्रहस्पति सनी सनी के बाद अरुन अरुन के बाद वर्व बोलो यह सरनो कुल मिला के आठ ग्रे हैं बोलो य यह रहा प्रत्वी। यह रहा कौन सा मंगल। तो यह जो चार ग्रे हैं इन्हें हम कहते हैं आंतरी ग्रे यहां अंगरेजी में कहना चाहो तो इनर प्लेनेट कह सकते हो। ये कौन सा है ये है अरुन यान ये कौन सा है ये है वर्ण ये चार जो कहलते है अब देखो प्रत्वी के सबसे नजदीक या तो सुक्र है इधर से और या तो मंगल है आप्शन चेक करो मंगल है कहीं नहीं है सुक्र है कहीं दिख गया ये लो हैपी बड़े टु यू हो गया सवाल का की नहीं सवाल का happy birthday to you हो गया की नहीं और इसी को हम क्या कहते हैं सुक्र की जुणवा बहन भी कहते हैं जुणवा बहन भी कहा जाता है ठीक है अच्छा सुन लो और जो आपका सुक्र है इसे हम morning और evening star कहते हैं morning और evening star कहते हैं इस बात को याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा ठीक है अच्छा जो प्रत्वी है प्रत्वी को हम क्या कहते हैं नीला ग्रह कहते हैं नीला का मतलब है blue planet कहते हैं बोलो बताया था की नहीं बताया था हमने आपको सुक्र और सुक्र और बुद्ध दो ऐसे ग्रह हैं जिनके पास कोई भी उपग्रह नहीं है उपग्रह नहीं है ब्रहस्पती सबसे बड़ा ग्रह है सबसे बड़ा बड़ा ग्रह है और ग्रह होने के साथ साथ में दूसरे नंबर पर आता है उपग्रहों के नाम पर उपग्रह भी इसके पास सबसे दूसरे नंबर प सबसे बड़ा उपग्रे ब्रहस्पती का ही है जिसका नाम है ग्यानमीड क्या नाम है ग्यानमीड ग्रहे है उपग्रे है जो सेटलाइट है ब्रहस्पती का वो सबसे बड़ा सेटलाइट है अब आप जदेखिए यहां से अगर देखेंगे तो आपको लगेगा कि इसके पास तो उपग्रे हैं नहीं प्रत्वी के पास एक लौता उपग्रे है जिसे हम कहते हैं मून या चंद्रमा मंगल के पास दो उपग्रे हैं एक को कहते हैं फोबोस फोबोस और दूसरे को कहते हैं डीमोस बोलो हाया ना एक है Phobos दूसरा है Deimos तो सबसे छोटा जो सेटेलाइट है वो Deimos है सबसे बड़ा जो सेटेलाइट है वो ग्यानमीध है याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा सिवा जी के अध्यात में गुरु कौन थे बड़ा ही बार सवाल आया है कि सिवा जी के अध्यात्मी गुरू कौन थे जल्दी से बताओ सासा राम से कौन है पहले तुम यहाँ पहले बाचीत कर लो सासा राम आंसर नहीं करना है ना आंसर करना वो है जल्दी से बोलो आंसर करो फटा फट रामदास एकना तुका नार तुका राम या इन में से कोई नहीं, बोलो जल्दी से, जो सिवा जी थे उनके अध्यात्मी गुरू कौन थे आपको बताना है, जल्दी से बोलो, सिवा जी के अध्यात्मी गुरू कौन थे बताए जल्दी से, सिवा जी के अध्यात्मी गुरू, तो याद रखियेगा और ध्यान रखिय और सभी लोग याद ध्यान रखने के साथ साथ याद भी रखिएगा बिल्कुल एस दा राइट एंजमाज़ान मांसर अब दो कुशन बहुत बहतरीन जलवा है सरकार एक बार सशन शेयर होना चाहिए कि नहीं अभी भी लोगों ने लाइक और शेयर बराबर नहीं किया बहु कह सकते हो कि मराठा सामराज में हुआ करते थे ठीक है तो गुरू जैसे थे इस बात को याद रखना प्रत्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुम्ब की पदार्थ है ग्रेनाइट है डायो राइट है निकिल है बेसाल्ट है प्रत्वी के केंद्र में अरे जी देखो य ये रही पत्रवी, ये रही पत्रवी, ये रही पत्रवी, बोलो हायाना, इस तरीके से, मैं बना दू पत्रवी, मैं बना दू पत्रवी, बोलो हायाना, तो अगर मैं यहां से इसको निकालू, तो ये सेंटर है की नहीं है, बोलो, तो ये सेंटर हुआ की नहीं हुआ, तो इसे क्या था ये मेंटल है सर अरे पागल नहीं है ये मेंटल है क्या है ये मेंटल है जल्दी से बोलो हाया ना क्या पाया जाता था इसमें इसमें पाया जाता है सिलकॉन और मैगनीशियम बोलो यस और नो सिलकॉन और मैगनीशियम ये क्या है ये क्रस्ट है भूपटल है क्या पाय पाया जाता है सिलकॉन और अल्यूमिनियम पाया जाता है बोलो यस और नो फटावट बताया घरो कह रहा है दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तैं करके नमक कानून का विरोध किया था 248 किलोमिटर 386 284 और 385 किलोमिटर फटावट बताईए एक बार जबर्दस तरीके से राइट अंसर क्या होगा फटावट बोलेंगे सभी प्यारे बच्चे कोई भी रुकेगा नहीं बहुत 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 शांदार जल्दी से एक बार सेशन को शेयर और लाइक ठोका जाए बहतरीन तरीके से जड़ा तो याद रखिएगा गांदी जी की जो दांडी यात्रा है नाम मी ऐसा पड़ जाता है गांदी जी की जो दांडी यात्रा है अगर मैं दांडी यात्रा की बात करता हूँ भिटा जी तो ये शुरू की गई थी कब शुरू की गई थी याद रख लगबग लगबग गांदी जी ने 24 दिनों तक ये यात्रा की ती कितने दिनों तक 24 दिन तक ये यात्रा की ये यात्रा साबर मती से सुरू हुई थी साबर मती से सुरू हुई थी और कहां तक गई थी तो याद रखना और सभी लोग ध्यान रखना ये दांडी तक गई थी कह 240 मील पैदल चले और 240 मील लगबग लगबग अगर देखोगे तो 385 किलो मिटर के बराबर होता है याद रखना और सभी लोग ध्यान रखना बहुत शांदार बहुत जांदार बिल्कुल जहमा जहम ठीक है बिल्कुल जहमा जहम भारत में Muslim League की स्थापना कब होई बताइए भारत में Muslim League की स्थापना कब की गई थी सभी लोगों को बताना है बोले जल्दी से 1907, 1908, 1909 और 1906 बोलो फटा फट मुस्लिम League की जो स्थापना है इसकी बात करता हूँ इसकी स्थापना 30 December 1906 को की गई थी तो आप कहोगे ढाका में की गई थी बिलकुल सही बात है और 1907 में इन्होंने अपना सम्विधान बनाया था इन्होंने किन्होंने मुस्लिम लीग ने कहाँ पे बैठके कराची में बैठके 1908 में 1908 में इन लोगों ने अपना पहला अधिवेशन किया था अमरिस्सर में और 1909 में यहाँ पर आया था मोरले मिंटो सुधार अधिनियम थीक है मोरले मिंटो सुधार अधिनियम आया था इस बात को ध्यान रखना और इस बात को याद रखना तो correct और right answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा 1906 बोलो बात के लिए और एक बात ध्यान रखिएगा और एक बात याद रखिएगा मुसलिम लीकी स्थापना करने जो लोग थे सलीमॉला खान वेकार, मुहशिनुल्मुल्क आगा खान ये सारे के सारे लोग यहाँ पर एक जिस्ट कर रहे थे याद रखिएगा असम का चैतन किसे माना जाता है या किसे कहा जाता है सोच समाझ के बताईएगा असम का चैतन किसे कहा जाता है या माना जाता है लाल गिर को सिव नरायन को दरिया साहिब को या संकर देव को चल्दी से बताओ फटाफट बताओ एक बार सभी प्यारे बच्चे एक बार सभी प और शेयर नहीं किया है बहुत गलत बात है मज़ा नहीं आएगा फिर एक बार जबर्दस तरीके से सेशन को लाइक और शेयर किया जबर्दस सभी प्यारे बच्चे तो याद रखिएगा संकर देव जो संकर देव हैं इनको कहा जाता है असम का चैतन्य क्या कहते हैं प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया था सोच समझ के बताईएगा प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया था बताईए उननिस सो पचास से क्यावन त्रेपन और सत्तावन तो याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा पिछड़ा वर्ग आयो में की गई थी कब की गई थी इस बात को याद रखिएगा और इस बात को सभी प्यारे बच्चे ध्यान भी रखिएगा ठीक है याद रखिएगा और सभी लोग ध्यान भी रखिएगा अब मेरी बात को ध्यान से सुनिये 1951 में भहिया पहली पंचवर्शी योजना शुरू फ्रस्ट फाइव इयर प्लान आया था याद रखिएगा जो 1951 से शुरू होके 1956 तक गया था 1950 में क्या हुआ था? 1950 में 15 मार्च को अगर मैं बात करता हूँ याद रखना और सभी लोग द्यान रखना 15 मार्च 1950 को क्या हुआ था बेटा जी? तो यहाँ पर योजना आयोक की स्थापना की गई थी? योजना आयोक की स्थापना की गई थी और योजना आयोक की जो चेयर मैन होते थे वो कौन होते थे आप सभी को पता है योजना आयोग के चेर्मेन भारत के प्रधानमंतरी होते हैं हाला कि अब ये बंद हो चुका है और इसके इस्थान पर नीती आयोग आ चुका है क्या आ चुका है नीती आयोग आ चुका है नाशनल इंस्ट्यूशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया और इसकी इस्थापना एक जन्वरी 2015 को की गई थी इस बात को ध्यान रखियेगा और इस बात को सभी लोग याद भी रखियेगा ठीक है तो करेक्ट और राइट अंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बटाजी सॉरी 1953 हो जाएगा देखो क्या करना है बावन नहीं 1953 हो जाएगा इस बात को ध्यान रखियेगा कहरा है सबसे ज़्यादा वशा किस भैस के दूद में पाया जाता है सबसे ज़्यादा जो fat होता है वो किस भैस के दूद में पाया जाता है इस बात को याद रखिएगा मुर्रावाली में भधावरी में महशाना में या नाकपूरी में फटावट बताओ सबसे जयादा जो basically भहाइस का दूद जू है उसमें सबसे जयादा जो fat है fat का मतलब. वश्छा जो है वह किस में पाया जाता है कि भहाइस के दूद में बता जल्दी से बोलो काउसी होगी सबसे जू दूद देती हो Ron जाफरावादी होती है याद रखना और सभी लोग ध्यान रखना एकबर महबद के साथ सेशन को शेयर करिए सभी लोग जबर्दस तरीके से तो याद रखिएगा भधावरी कौन सी बटा जी भधावरी जो भैस होती है जो भधावरी भैस होती है यह वो भैस है जिसमें सबस जल्दी से बताओ किस इतिहासकार ने अकबर द्वरा प्रतिपादे दीन इलाही को एक धर्म कहा था अबुल फजल ने निजामुदीन अहमद ने अब्दुल कादिर बदायूनी ने और इन में से कोई नहीं बताइए फटाफट क्या होगा राइट एंजहमा जहमांसर क्या हो जो है वो दीन इलाही सुन लिजे दीन इलाही का दीन इलाही का ओफीशियल क्या हुआ करता था प्रिस्ट हुआ करता था मतलब पूजा पाट करने वाला ठीक है और दीन इलाही को मानने वाला जो पहला और अंतिम वेक्ति था वो था बीरबल कौन था बीरबल और बीरबल क ही नाम है महेजद दास बीरबल का ही नाम था महेजद दास फस लोग ध्यान रखना टिंडर पिछड़ा रग का गठन करते बोले जल्दीσε पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है आप सभी को बताना है जल्दी से बताइए पृधान मंत्री, राश्टपती, ग्रह मंत्री या उप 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 राश्टपती उन सभी की जो कितनी न्यूकती या उन सभी का गठन जो होता है वो रास्टपती के द्वारा किया जाता है कोई भी आयोग हो याद रखिएगा कोई भी आयोग रास्टी ये चाहे वो पिछडावर्ग आयोग हो चाहे अन पिछडावर्ग आयोग हो चाहे वो अंसुची जंज बिख्यात पशू पस्मीना क्या है बताईए उनके लिए बिख्यात पशू पस्मीना क्या है बताओ कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ मुझे क्या होगा और यह लाइक की संख्या जो है ना अभी भी मैं बतादू आप सभी पहरे बच्चों को लगबग लगबग 50 लोग ह है एक बार महबत के साथ में सेशन को लाइक और शेयर करिए सभी पहरे बच्चे जितने पहरे साथ ही है एक बार सेशन को लाइक और शेयर जबर जस तरीके किसे करेंगे एक दम जम जम करते हुए बहुत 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 शांदार तो सभी रोग बताईए कौन है जी तो बकरी है भाई कौन है बकरी है कहां पाई जाती है कहां पाई जाती है जल्दी से बुलो तो यह पाई जाती है जम्मू कस्मीर के रीजन में जम्मू और कास्मीर मे विधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का वर्णन है यह सवाल तो बिल्कुल एक दम कहते नहीं है बिल्कुल ही क्या हो गया यह देखो बकरी आ गई भाहिया बकरी आ गई मंडल विधायोग को बताय गया है भारती संविधान के अनुच्छेद 324 से लेकर्के 329 में याद रखिए गा और ध्यान रखिएगा विधितायोग काहां बताया गया है on video दो सो असी में 356 में क्या बताया गया है राष्ट पती साशन कौन सा साशन राष्ट पती शाशन 343 में क्या बताई गई यह भासा जिसे हम कहते हैं language क्या बोलते हैं language आगे आजो कह रहा है अकबर ने सरपतम बैवाहिक संबंध राष्पूतों के जिस ग्रह से इस्थापित किये वह था मतलब राष्पूतों में कई प्रकार के राष्पूत कई प्रकार के छत्री होते हैं तो अकबर ने सबसे पहले बैवाहिक संबंध कहां इस्थापित किये थे भाया नमस्ते बुंदेलों के साथ कछवाहों के साथ राठोरों के साथ या इन में से कोई नहीं तो याद रखिये गा और ध्यान रखिये गा यह कछवा हुआ करते थे कौन होते थे कछवा हुआ करते थे इस बात को ध्यान रखिये गा और याद रखिये नामक जो एक क्या है ये आपको बताना है सिट्रस कैंकर ठीक है क्या है आपको बताना नीबू का रोग है नीबू का एक प्रशिद्र कीट है नीबू की प्रजाती है इन में से कोई नहीं है एक बर महबत के साथ शाशन को लाइक और शेयर करो सभी प्यारे बच्चे महबत के साथ में लाइक और शेयर ठोका जा जबर्जस तरीके से जितने प्यारे साथी है याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा सभी प्यारे दोस्त जितने जबर्जस साथी है यहाँ पर ये एक नीबू का रोग होता है ये एक नीबू का रोग होता है जिसे हम क्या कहते हैं जै लक्षमी बहुत बहुत श्वागत है नमस्कार गुड इवनिंग बिल्कुल जम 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 करते हुए आगे आजाओ पोल बर्थ भेंड का जन्मिस्थान कहा है मतलब पोल नामक क्या बोलो पोल बर्थ एक किसम होती है भेंड की वो कहां पाई जाती है आगको बताना है जल्दी से बताओ इंग्लैंड में है इस्पैन में है साओधिया अरब में है या फिर मेरे प्यारे भाई मेरे प्यारे दोस्त इस आस्ट्रेलिया में है जल्दी से बोलो मरीनो उन कहां पाई जाती है आगको पता होना चाहिए जहां मरीनों उन होती है वहां मरीनों बकरी और भेंड भी होती है तो यह भाईया पोलवर्थ भेंड है और पोलवर्थ भेंड जो है वो भी आस्टेलिया में ही पाई जाती है याद रखना जीते हैं मेरे भाई बहुत बहुत नमस्कार है श्वागत है तुम्हारा अब इनंदन है मेरे प्रिदो प्यारे दोस्त जल्दी से आजाओ कह रहा है निम लिखित में से कौन राश्ट्री विकास परिशत का अंग नहीं होता है जल्दी से बता दो एक बार जल्दी से बताओ राज का राजपाल योजना आयोक के सदस्वी या फिर राज्यों के मुख्यमंत्री या परधान मंत्री इमानदारी से अभी भी 50 लोग हैं लाइक नहीं किया है एक बार लाइक और शेशन को शेयर करो फटाफट जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी से आज बहुत सारे निउग कोस्चन देखने को मिले अरे भ परिशत का हिस्सा नहीं होते याद रखिएगा कह रहा हैं अंग्रेजी सासनकाल में भारत का कौन सा छेत्र अफीम उत्पाधन के लिए प्रशिद्ध था बताओ जी भारत का कौन सा हिस्सा था बिहार था दक्षिन भारत ता असम था गुजरात था जल्दी जल्दी से बोल बहुत जांदार बिल्कुल जम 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 करते हुए आंसर गोड इवनिंग श्वाती जी बहुत बहुत नमस्ते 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 सभी लोग के बार सेशन को लाइक और सेर करो सभी प्यारे बच्चे जितने नए हैं न वो सभी के सभी बिहार अड़ाइट 247 को सस्क्राइब क यार बिहार था बिहार था बहिया बताओ बिहार मतलब पहले से खाइनी यह नहीं चल रही हम लोगों के हैं चलो कोई बात नहीं आगे आजो कोई बात नहीं नीबू का कैंकर रोग किसके कारण होता है नीबू का जो कैंकर रोग है नीबू होता है लेमन लेमन का जो कैंकर रो बिलकुल जहमा जहम आंसर आ रहा है, देखना भी यह है किसका आंसर सब से पहले आएगा, बहुत बहतेरीं, एक बार इमानदारी से नेहां, कितने बात नमस्ते करोगी। नेहां कुमारी आंसर नहीं कर रही हो, नमस्ते बस करती जा रही हो बटियाgh, जल्दी जल्दी से आंस नहीं आया है तो आंसर हो जाएगा जीवानू की बीमारी है कौन सी बीमारी है जीवानू की बीमारी है कह रहा है मिली बग मिली बग किस फशल से संबंधित है बोलो मूमफली से सरसों से गन्ना से जौर से मिली बग जो है ये प्रजाती है किस से संबंधित है मूमफली सरसों गन्ना यहां ज्वार से तो याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा यह सरसों से संबंदित है कौन सी किसमें सरसों की याद रखना सबसे ज्यादा पानी किस फसल को चाहिए होता है गन्ना को और गन्ना के बाद किसे चाहिए होता है तो आप कहोगे चावल को चावल सबसे ज होता है उत्तर प्रदेश में याद रखना ध्याना प्राथना समाज की इस थापना किसकी प्रेड़ना के फलसरूप हुई थी जल्दी बताओ केशोचंदर सेन विद्या सागर गोपाल हरी देशमुक और देवेदना टैगोर फड़ावट बताइए क्या होगा करेक्ट और रा रखेंगे चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है विशाणू जीवानू सहवाल हरे सहवाल या फिर कवक के द्वारा चाय में लाल रस्ट रोग होता है आपको बताना है जियाद की कारण होता है किसके कारण होता है यह एक हरे सहवाल के कारण होता है लाल रस्ट रोग चाए में गन्ना देखा है गन्ने में कई जगे बीच बीच में जो पुया होती है उसमें लाल-लाल सी लाइन खिची होती है आदमी गन्ना का जूस पिरवा के पी जाता है भाईया उसमे कीड़ा होता है मत पिया करो ध्यान रखिएगा सुतंतरता प्राप्ति के समय महत्मा गांदी क्या थे बता हो जलती से सुतंतरता के समय महत्मा गांदी क्या थे कॉंग्रेस कारसमिती के सदस थे अच्छा कॉंग्रेस के अदिप्ष थे अच्छा कॉंग्रेस के सदस नहीं थे अच्छा कॉंग्रेस के महा सची हो भाईया ये कुछों नहीं थे कॉंग्रेस के तो कॉंग्रेस के सदस नहीं थे याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा ये थोड़ा सा conceptual question है मोहन कुमार नमस्कार बहुत बहुत श्वागत है नमस्कार मेरे प्यारे भाई बहुत बहतरीन एक दम जम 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 करते हुए answer आ रहा है जम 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 बच्चा कुछ भी purchase करना चाहता है यूज करेगा कोड क्या यूज करेगा मैक्सिम डिसकाउंट के लिए आप डाउनलोड कर लो तुरंत आप इसको और कहां जाओ कोर्स में चले जाओ कोर्स में जाने का बाद बिहार पर चले जाओ बैच दिखेगा तुरंत रजिस्टर कर लो अपने आपको कोड यूज कर लो वाई 361 जैसे यूज करोगे वैसे ही 78% का डिसकाउंट मिल जाएगा याद रखियेगा और ध्यान रखियेगा और ये बैच मात्र और बात्र 1980 रुपए में मिल जाएगा क्यों महत्पूर है ये बैच इसके लिए अगर जानना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूं इसमें हम बिहार का जो पुलिस से संबंदित दोनों वेकिंसी आने वाली है एक सिपाही आने वाला है उसका भी पढ़ाएंगे दूसरा दरोगा आएगा उसे भी और बिहार का एससी जो आने वाला है पूरा उसके भी पढ़ाएंगे तो एक तीर से चार निसाने बनेंगे इस बात को ध्यान रखना इसलिए बहुत अच्छा बैच है बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए अगर कोई चाहता है कि नहीं नहीं हम तो सिर्फ बिहार का फायर मैं नहीं लेंगे तो भी वह अड़र 247 का एप डाउनलोड कर ले और तुरन इससे परचेस कर सकता है और ऑल कोर्स में जाके बिहार में जाकर करके सेलेकर के बैच को ले पाएगा कोड डिसकाउंट चाहिए कोड यूज करना पड़ेगा यूज करिए बैच मिलेग 735 रुपए में मात्र और मात्र 735 में जारकंड एक्साइज का भी यह सेम होई करना है अड़र 247 का डाउनलोड करना है विजिट करना है आप सभी को कहां पर आल कोर्स में बिहार पर जाना है बिहार से जाने के बाद में आप अपना जीमेल डालिए व्यू आफर करिए कोड लगाए वाई 361 जैसे लगाएंगे वैसे ही आप इस बैच को 808 रुपए में प्राप्त कर लेंगे यह जारकंड का पेपर का पेपर वन है इसे भी आप सभी लोग परचेस कर सकते हैं डाट 247 एप को डाउनलोड करके इस बात को ध्यान रखिएगा कोड ध्यान रखेंगे सभी प्यारे बच्चे वाई 361 यूज करना होगा ठीक है यह जारकंड का एससी सीजील का बैच है जारकंड एससी सीजील जो आप सभी प्यारे बच्चे जितने प्यारे दोस्त हैं वो ध्यान रखेंगे अंकित कुमार आंसर की दें टेलीग्राम में प्लीज बेटा जी हमे थोड़ा पढ़ने के लिए भी कोशिस करो चलिए अड़र 247 एप की अगर बात करो इसको डाउनलोड करोगे कोड यूज करोगे वाई 361 आपको यह बैच मात्र और मात्र 880 रुपए में प्राप्त हो जाएगा इस बात को ध्यान लखना ठीक और यह है बिटा जी अच्छा यह अंतर रास्टी वूमेंज देखा कलका लगा होगा ठीक है तो सभी पहरे बच्चे दो देहान रखेंगे याद रखेंगे सबसे पहला आपको काम क्या करना है बिहार अड़र 247 को क्या कर लेना है सस्क्राइब कर लेना जितने नए बच्चे हैं बैल आइकन को करेंट और कुरेंट यह वो पूरा मिल जाएगा दाउट सेसिन मिल जाएंगे क्विज मिल जाएंगे डेली के तो वो देली के डेली करते रहें और पूरे 6 मखेंगे करेंट अफेर भी तयार कर लिए क्योंकि एक्जाम में 6 महीने का करेंट अफेर पूछा जाएगा इस बात को ध्यान रखिएगा और इस बात को ध्यान रखना और याद रखना बाके हम लोगे मुलाकात होती रहेगी तहां पर बिहार अड़ा 247 पर रात आठ बजे भी क्लास ह होता है मेरा तो आप सबी लोग वहां भी पढ़ सकते हैं महबब की ख्लास में ठीक है तो चलिए मुलाकात करते हैं तब तक के लिए थैंक्यू सूमच बाबाइ टेक केर जैहिए लव यू ओल कर दो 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 झाल झाल